Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ Boxing से related most important MCQs question, जिसे आप पूरा देखिएगा दोस्तों। एंड Boxing से रिलेटेड सभी measurements and time and safety equipment and history से रिलेटेड मैंने इससे पहले वीडियो बना चुकी हूँ। एंड दोस्तों मेरे चैनल पे physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए पूरी डिटेल में क्लास दिए जाते हैं, चाहे वो थ्योरेटिकल हो या MCQs हो। तो डेली बेसिस पे यहाँ पे practice कराया जा रहा है। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Boxing खेल का संचालन कौन करता है? तो इसका सही आंसर है international boxing association. Next question है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर Boxing को संचालित करने वाली संस्था को निम्न में से क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है AIBA। Next है, Boxing की एक प्रतियोगिता में दो खिलाड़ियों के मध्य द्वंद्व को क्या कहते हैं? तो उसे बाइट बोला जाता है, बाउट बोला जाता है। ठीक है। नेक्स्ट है, AOB का पूरा नाम क्या है? तो AOB का पूरा नाम है AIBA open boxing. Next है, AIBA की ओपन Boxing प्रतियोगिता में दो बाउट के मध्य कितना समय का अंतराल होना चाहिए? तो 12 घंटे का। नेक्स्ट है, APB का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शन सही होगा डी यानी घ। चौथा ऑप्शन सही है आपका AIBA professional boxing. ठीक है, ABP का पूरा नाम, APB का पूरा नाम क्या है? AIBA professional boxing. Next question है, AIBA से संबंधित प्रोफेशनल Boxing की प्रतियोगिता जो 6 राउंड या कम की हो, उसके दो बाउट के मध्य कितना समय अंतराल होना चाहिए? तो 10 दिन का। नेक्स्ट है, Boxing में निम्न में से कौन सी चोट अधिक लगती है? यहाँ पे दिया है cut, abrasion, laceration, blood swelling, sprain, strain, contusion. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ख सही है, 1 2 3 4 5, यानी कि कौन कौन से Boxing के दौरान चोट लगती है। कट होता है, abrasion, laceration, blood swelling and sprain. Sprain, strain, ये सब एब्रेशन क्या होता है दोस्तों, मैं स्पोर्ट्स मेडिसिन के अंतर्गत चोटों से रिलेटेड वीडियो में डिटेल में इन सब के बारे में बताई हूँ। उन सब क्वेश्चंस को या उस वीडियो को आप देख करके इसके बारे में डिटेल में जान सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, अगर किसी बॉक्सर की आई साइट कमजोर हो तो निम्न में से उसके लिए प्रतिबंधित नहीं है। तो यहाँ पे सही होगा शॉर्ट कॉन्टेक्ट लेंस लगा सकता है, ये प्रतिबंधित नहीं है। और क्या प्रतिबंधित है दोस्तों, यहाँ पे आपको देखना है कि नहीं है, जो प्रतिबंधित नहीं है वो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा। इसके अलावा जो तीन ऑप्शन बचते हैं वो आपका प्रतिबंधित है, इसको भी आपको ध्यान लगाना है। क्या क्या प्रतिबंधित है, वो चश्मा लगा सकता है यानी कि नहीं लगा सकता, किसी भी प्रकार का लेंस लगा सकता है नहीं, ये आपका प्रतिबंधित है। ऐसा खिलाड़ी खेल नहीं सकता है यानी कि खेल सकता है। नेक्स्ट है रिंग का आकार कैसा होता है। तो रिंग जो होता है दोस्तों उसका आकार वर्गाकार होता है, चौकोर होता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। नेक्स्ट दोस्तों, कुल मिलाकर रिंग की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है। यहाँ पे कुल मिलाकर पूछा है, रिंग के अलावा जो अगल बगल की लंबाई होती है उसको जोड़ते हुए इसका कुल लंबाई होता है 7.80 मीटर गुणे 7.80 मीटर। नेक्स्ट है रिंग के रस्सों वाले क्षेत्र की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है। तो दोस्तों केवल रिंग की चौड़ाई लंबाई पूछेगा तो यहाँ पे चौकोर होता है, वर्गाकार, तो लंबाई चौड़ाई सेम रहता है 6.10 गुणे 6.10 मीटर। ठीक है, कुल मिलाकर लंबाई पूछेगा, लंबाई चौड़ाई तो 7.80 मीटर गुणे 7.80 मीटर, और केवल रिंग के रस्सों वाले क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई पूछेगा तो 6.10 मीटर गुणे 6.10 मीटर। नेक्स्ट है रिंग के रस्सों वाले क्षेत्र की लाइन के चारों तरफ जो बचा हुआ क्षेत्र होता है उसकी चौड़ाई कितनी होती है। तो उसकी चौड़ाई 85 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है रिंग की जमीन से ऊंचाई कितनी होती है। तो रिंग की जमीन से कितनी ऊंचाई होती है दोस्तों, तो 1 मीटर। कितनी ऊंचाई होती है, 1 मीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, रिंग की ऊपरी सतह की मोटाई कितनी होती है। तो रिंग की ऊपरी सतह की मोटाई 1.5 से 2 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है, रिंग की ऊपरी सतह निम्न में से किसकी बनी हुई होती है? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा कि इनमें से क, ख, क या ख या ग किसी में भी बन सकती है, जैसे कि रबर, ऊनी पदार्थ की, या AIBA यानी कि AIBA यानी कि इंटरनेशनल Boxing एसोसिएशन से मान्यता प्राप्त मुलायम पदार्थ से, यानी इन तीनों से बन सकता है। नेक्स्ट है, रिंग के कैनवास का रंग कैसा होता है? तो रिंग के कैनवास का रंग होता है नीला, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। नेक्स्ट है, एक मानक रिंग में कितने रस्से होते हैं? तो एक मानक रिंग में 4 रस्से होते हैं, जैसा कि चित्र में 4 रस्से दिख रहा है। नेक्स्ट है, रिंग के रस्से किस रंग के होते हैं? जैसा कि चित्र में दिख रहा है दोस्तों, रिंग के रस्से सफेद रंग के होते हैं। नेक्स्ट है, Boxing के रिंग में प्रतियोगियों के लिए कौन से 2 रंग के कोने होते हैं? तो प्रतियोगियों के लिए दोस्तों इसमें 2 रंग के कोने कौन कौन से होते हैं? तो नीला और लाल होते हैं। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, रिंग में प्रतियोगी के लिए कोना जो है एक तरफ नीला है, एक तरफ लाल है, ठीक है, ट्रायंगल रूप में। एंड दो तरफ जो दिखाई दे रहा है आपका वो दो तरफ सफेद है। और प्रतियोगी के लिए जो है जो कोने होते हैं एक तरफ नीला होता है, एक तरफ लाल, यानी कि नीले तरफ का खिलाड़ी नीला ड्रेस पहनेगा और लाल तरफ का कोने वाला खिलाड़ी लाल ड्रेस पहनेगा। नेक्स्ट है, एक Boxing का खिलाड़ी निम्न में से क्या पहनता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा, क है आपका उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी कि ये सभी वो पहनता है, यानी कि क है ग्लव्स, गम शील्ड, ख है हेड गार्ड तथा कैनवास जूते, ग है लाल कोने वाला खिलाड़ी लाल किट तथा नीले कोने वाला खिलाड़ी नीली किट। ये सब पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके safety equipment से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाया है दोस्तों 2 दिन पहले। नेक्स्ट है दोस्तों, लाल कोने वाले खिलाड़ी का हेड गार्ड किस रंग का होता है? तो लाल कोने वाले का जो भी कोई होगा हेड गार्ड या कपड़ा वो होता है लाल कलर का।
नेक्स्ट है, Boxing का खिलाड़ी किस रंग का ग्लव्स पहन सकता है? तो दोस्तों जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने बताया है कि ग्लव्स जो है लाल और नीला कलर का होता है। नेक्स्ट है, रिंग के कितने ऊपर तक रस्से बंधे रहते हैं? तो ये 1.30 यानी 1.30 मीटर की ऊंचाई तक रस्से बंधे होते हैं। जैसा कि इसमें 4 रस्से होते हैं एक मानक रिंग में, तो प्रथम रस्सा जो होता है वह 40 सेंटीमीटर ऊपर होता है और फिर तीनों के बीच में 30-30 सेंटीमीटर का गैप होता है। तो 4 40 30 कितना हो जाएगा 70, यानी कि दूसरे रस्से का जमीन से उससे ऊंचाई हो जाएगा 70 सेंटीमीटर। और तीसरा रस्सा उसमें भी 30 जोड़ दीजिए, यानी 70 30 100, यानी कि तीसरे रस्से का ऊंचाई हो जाएगा 100 सेंटीमीटर। और अब चौथा रस्सा जो है उसमें भी 30 जोड़ दीजिए तो 100 और 30 हो जाएगा 130, यानी कि चौथे रस्से 130 सेंटीमीटर का होगा। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है कि रिंग के कितने ऊपर तक रस्से बंधे रहते हैं, तो 130 सेंटीमीटर तक, यानी कि 1.30 मीटर तक। सेंटीमीटर में पूछेगा तो 130 सेंटीमीटर, मीटर में पूछेगा तो 1.30 मीटर। नेक्स्ट है, रिंग के रस्सों की आपस में कितनी दूरी होती है दोस्तों? तो सभी रस्सों की आपस में दूरी 30 सेंटीमीटर होती है। कितनी? 30 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, रिंग का सबसे निचला हिस्सा रिंग की सतह से कितना ऊपर रहता है? तो सबसे निचला हिस्सा 40 सेंटीमीटर का होता है और जो तीनों होते हैं उनके आपस में दूरी जो होती है वह 30-30 सेंटीमीटर का होता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और जो क्वेश्चन बचे हुए हैं वो 2-3 वीडियो में आपके पूरा होंगे। तो दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, और बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।